मुसीबतों से भागना नई मुसीबतों को निमंत्रण देने के समान है। जीवन में समय समय पर चुनौतियां व मुसीबतों का सामना करना पड़ता है एवं यही जीवन का सत्य है। एक शांत समुद्र में नाविक कभी भी कुशल नहीं बन पाता। जय माता दी मित्रों, स्वागत है आप लोगों का आज का हमारे विशेष कार्यक्रम दिसंबर 2021 राशिफल, यानी साल 2021 के अंतिम महीना के राशिफल में। और आज हम बात करेंगे मकर राशि वालों के राशिफल के बारे में, कैसा रहेगा मकर राशि वालों का दिसंबर का ये महीना। चलिए तो बात करते हैं मकर राशि वालों का दिसंबर के महीने की सामान्य राशिफल सबसे पहले, फिर उसके बाद बात करेंगे उनकी आर्थिक स्थिति, परिवार की स्थिति, नौकरी की स्थिति, उनके कार्य क्षेत्र की स्थिति, परिवार की स्थिति और प्रेम प्रसंग की स्थिति के बारे में। और वीडियो के अंत में कुछ उपाय मैं आपको जरूर दूंगा। सबसे पहले अगर देखें तो सामान्य कैसा रहेगा साल 2021 का ये अंतिम महीना मकर राशि वालों का, तो मकर राशि के जातकों के लिए कार्य क्षेत्र के लिए ये महीना सकारात्मक रहेगा, क्योंकि इस दौरान आपको अपने विचारों और योजनाओं को गहराई से समझने और उसे अपनाने के बहुत से अवसर मिलेंगे। रचनात्मक से जुड़े प्रदर्शन करने वाले कलाकारों को अपने कौशल के सही मंच मिलने की पूरी संभावना है। वहीं आप में से कुछ जातकों को कार्यस्थल पर नई भूमिकाएं और जिम्मेदारियों के साथ-साथ कई नए अधिकार और पदोन्नति मिलने के भी योग बन रहे हैं। व्यापारियों को, को भी मुनाफा प्राप्त होगा इस महीने, लेकिन साझेदारी यानी पार्टनरशिप में व्यापार कर रहे जातकों को अभी सावधान रहने की आवश्यकता है। ग्रहों की स्थिति आपके लिए अच्छा धन लाभ और मुनाफा होने के संकेत दे रही है। महीने के मध्य में योग कारक ग्रह शुक्र की उस स्थिति आपके धन में वृद्धि करने के लिए कई अवसर आपको प्रदान करेगी। हालांकि जोखिम भरे फैसले लेने से आपको बचने और एक ही बार में अधिक मुनाफे की इच्छा या लालच के चक्कर में विभिन्न छोटे-छोटे निवेशों में धन लगाने की आवश्यकता हो सकती है, तभी आप इच्छा अनुसार परिणाम प्राप्त कर सकेंगे। परिवार वातावरण भी शांत रहेगा, आनंद और संदर्भ में भरा रहेगा। ये महीना आपको अपने माता-पिता के साथ अपने सभी मतभेदों को हल करने और उनके साथ अपने संबंधों को बेहतर करने के अवसर देगा। दाम्पत्य जातकों को अपने परिवार के साथ अच्छा समय व्यतीत करेंगे, जिससे आपको खुशी की अनुभूति होगी। बड़े भाई बहनों से भी सहयोग मिलेगा। हालांकि प्रेम संबंध के लिए दिसंबर का महीना उन जातकों के लिए शुभ रहने वाला है जो नए रिश्ते में। हालांकि प्रेम जातकों और वैवाहिक जातकों को अपने जीवन में कुछ उतार चढ़ाव भरी परिस्थिति इस महीने देखनी पड़ सकती है। यह महीना शोध कार्यों के लिए अच्छा है, इसीलिए छात्रों को बेहतर परिणाम प्राप्त के लिए शोध कार्य जारी रखने की आवश्यकता होगी।
वहीं विदेश जाने के इच्छुक छात्रों को कोई शुभ समाचार मिलने के पूरे योग बनेंगे। हालांकि स्वास्थ्य जीवन कुछ कमजोर रहेगा, इसीलिए स्वास्थ्य आहार और उचित व्यायाम करते हुए खुद को स्वस्थ रखें और इस दौरान आपके लिए सबसे अधिक होगा। चलिए तो अब बात करते हैं विस्तार से मकर राशि वालों का साल 2021 के दिसंबर महीने में सबसे पहले कार्य क्षेत्र यानी नौकरी और व्यापार कैसा रहेगा, और सबसे पहले जान लेते हैं नौकरी के बारे में। दिसंबर 2021 के महीना मकर राशि के जातकों के लिए कुछ शानदार और नई शुरुआत के संकेत दे रहा है। शनि का आपकी राशि के लगन भाव में उपस्थित होना और वहीं मंगल देव का अपने स्वयं के एकादश भाव में विराजमान होना आईटी, टेक्नोलॉजी और मार्केटिंग क्षेत्र से जुड़े जातकों के लिए नए अवसर देने वाला कार्य करेगा। व्यापारी जातकों को भी नए व्यावसायिक प्रस्ताव मिलने के योग बन रहे हैं, लेकिन आप अपने संचार कौशल और अपने साथियों के साथ काम करने की क्षमता को बढ़ाने की भी इस सबसे अधिक आवश्यकता इस दौरान होगी, तभी आप सावधानी पूर्वक हर कार्य को करने में सफल रह पाएंगे। इसके साथ ही आपके लगन भाव में शुक्रदेव की उपस्थिति आपके साहस ऊर्जा में वृद्धि देगी। इसके चलते आपको सभी योजनाओं में आपको पूर्व समर्थन मिल सकते हैं। शुक्र की यानी कि लग्जरी कारक ग्रह शुक्र की यह उपस्थिति या यह स्थिति कलाकारों, डिजाइनरों आदि से जुड़े जातकों के लिए सफलता और कई शुभ मौके की ओर इशारा भी कर रही है, क्योंकि इसे उन्हें इस दौरान अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन करने के लिए सही मंच मिलने की पूरी संभावना है। कार्यस्थल पर भी आपको कई नई भूमिका और जिम्मेदारी प्राप्त करने के उचित योग जरूर मिलेंगे, क्योंकि मकर पृथ्वी तत्व की सबसे उच्च राशि होती है और उसमें शनि की उपस्थिति आपको जमीन से जुड़ने में मदद करेगी। साथ ही शुक्र भी इस दौरान अपनी आकर्षण क्षमताओं के साथ युति करते हुए आपको शुभ परिणाम देंगे। परिणाम स्वरूप इस महीने के दौरान लोग आपके साथ काम करने के लिए तैयार होंगे। हालांकि बिजनेस में पार्टनरशिप में करने के इच्छुक जातकों को अभी सावधानी पूर्वक किसी भी फैसले पर पहुंचने की बिल्कुल आवश्यकता नहीं है। अभी वो विराम करें। इसके लिए हर फैसले को लेकर उसके लाभ और हानि के बारे में सबसे पहले वो विचार कर लें, उसके बाद ही आप कुछ आगे फैसला लें। आपको यह सुनिश्चित करना भी होगा कि दोनों आप और आपके साझेदार को समान लाभ की प्राप्ति हो। इस महीने आपकी मुख्य संपत्ति आपके संपर्क कौशल और आपका संचित ज्ञान होगा, इसलिए उनका उचित और अच्छा उपयोग करना ही आपके लिए उत्तम रहेगा। चलिए तो अब बात करते हैं मकर राशि की आर्थिक स्थिति, धन की स्थिति। इस माह के दौरान आर्थिक जीवन के संबंध में मकर राशि के जातकों को लाभकारी परिणाम प्राप्त की पूरी संभावना है। मंगल का गोचर स्वयं के एकादश भाव में होना आपको सफलता और लाभ अर्जित करने में मदद करेगा, जिससे आपकी प्रतिष्ठा, आय दोनों में बढ़ोतरी होगी। यदि आप नौकरी पेशा हैं तो इस महीने के दौरान आपकी वेतन वृद्धि में और पदोन्नति होना भी संभव है।
व्यवसाय से जुड़ी सभी नीतियों और योजनाओं को अपनाने से व्यवसायिक जातकों को भी अधिक धन लाभ होगा, मुनाफा अर्जित करने में भी मदद मिलेगी। मंगल की इस दौरान उपस्थिति भी धन का आदान प्रदान करने की ओर इशारा करेगी। आप कुछ प्रॉपर्टी से संबंधित निवेश भी करेंगे जिससे आपको भविष्य में अच्छा लाभ मिलेगा। आपको अपने आसपास के लोगों से भी अच्छा सहयोग मिलने की पूरी संभावना है। वहीं महीने के उत्तरार्ध के दौरान आपकी राशि में योग कारक ग्रह शुक्र की उपस्थिति यह दर्शाती है कि आपको अपने धन में वृद्धि करने के लिए कई अच्छे अवसर मिलेंगे, लेकिन अनुशासन के स्वामी का भी शुक्र के साथ युति करना यानी कि शनि की युति करना कुछ हद तक सावधान रहने की ओर इशारा कर रहा है। ऐसे में इस महीने के दौरान कोई भी बड़ा निर्णय लेने से आपको बचना होगा। व्यवसाय में विस्तार करने के लिए यह महीना उत्तम है। इसके लिए आपको अपना सारा धन निवेश करने की जगह अच्छी सफलता प्राप्त करने की ओर छोटे-छोटे निवेश करने की आवश्यकता है। बड़े भाई बहनों और करीबी दोस्तों से भी धन लाभ होने के पूरे योग बन रहे हैं। इस दौरान अनावश्यक यात्रा करने से परहेज करें, अन्यथा आप अतिरिक्त धन खर्च होना आपके लिए संभव रहेगा। अब अगर देखें साल के अंतिम महीना स्वास्थ्य की दृष्टि से मकर राशि के लिए कैसा रहेगा, जाता जाता साल 2021 स्वास्थ्य के लिए कैसा रहेगा मकर राशि के लिए, तो मकर राशि के जातकों और जातिकाओं के इस महीने सबसे अधिक अपने स्वास्थ्य जीवन पर ध्यान देने की आवश्यकता रहेगी। ऐसे में आपको अपनी सेहत के प्रति जरा भी लापरवाही ना बरतने की आवश्यकता है। खासतौर से पेट से संबंधित हर समस्या को लेकर सतर्क रहें। आपके एकादश भाव में मंगल की उपस्थिति आपकी जीवन शक्ति और आत्मविश्वास को बढ़ाएगी, जिससे आपके साहस और पराक्रम में वृद्धि होगी। इससे आप खेलकूद और अन्य शारीरिक गतिविधियों में सक्रिय रूप से भाग लेने में सक्षम होंगे। हालांकि महीने के मध्यम भाग के दौरान विशेष रूप से 16 दिसंबर के बाद आपके द्वादश भाव में बुध और सूर्य की युति आपको कुछ स्वास्थ्य संबंधित परेशानियां होने के योग बनाएगी, जिससे आपको नेत्र, सिरदर्द, पाचन तंत्र से जुड़ी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। ऐसे में इनसे जुड़ी कोई भी समस्या होने पर किसी सही चिकित्सक से तुरंत परामर्श जरूर लें। इस दौरान विभिन्न ग्रहों का प्रभाव कई शारीरिक बीमारियों के चलते आपकी चिंता और बेचैनी में वृद्धि का मुख्य कारण जरूर बनेगा। इसीलिए हर प्रकार के तनाव से खुद को दूर रखते हुए सही नींद, सही आहार जरूर ग्रहण करें। आपको अधिक मसालेदार और तले भुने खाने या भोजन का परहेज दिसंबर महीने में करना आपके लिए उचित रहेगा। आपके दूसरे भाव में गुरु बृहस्पति की उपस्थिति आपकी मिठाई खाने की जिज्ञासा को बढ़ा सकता है, इसलिए सुनिश्चित करें कि आप मिठाई का सेवन एक सही सीमा तक ही करें, अन्यथा इससे आपको अनावश्यक वजन बढ़ने की समस्या आपको परेशान कर सकती है। कुछ जातकों को इस महीने के दौरान एलर्जी, सर्दी और खांसी से पीड़ित होना पड़ सकता है या खतरा रहेगा, इसलिए खुद को गर्म रखते हुए ज़्यादा प्रदूषित और धूल वाले स्थानों से दूर रहे आपके लिए उचित रहे। चलिए तो अब देख लेते हैं एक बार प्रेम जीवन यानी कि लव लाइफ कैसी रहेगी मकर राशि वालों के दिसंबर महीने में और दाम्पत्य जीवन की स्थिति क्या कहती है। तो इस वर्ष का अंतिम महीना मकर राशि के लव लाइफ यानी प्रेम संबंधों के लिए मिश्रित फल लेकर आया है। यदि आप सिंगल हैं या अभी तक आपके किसी भी तरह के रिश्ते में नहीं बंधे हैं तो आपको अपने प्रेमी के साथ अपने संबंधों को बेहतर करने के अवसर मिलेंगे, जिससे आप दोनों के बीच विश्वास बढ़ेगा। वहीं प्रेम में पड़े जातकों को पंचम भाव में राहु की उपस्थिति के चलते थोड़ा सावधान रहने की सलाह भी जरूर दूंगा मैं, क्योंकि इस दौरान आप अपने प्रियतम को लेकर थोड़ा अधिक असुरक्षित हो सकते हैं। इसके साथ ही उस पर मंगल देव की दृष्टि से भी आप दोनों के बीच मतभेद की स्थिति उत्पन्न होगी, जिसके चलते आप हर समय अपने प्रियतम के साथ रहने या इधर-उधर घूमने के इच्छा रखेंगे। परिणाम स्वरूप आपको प्रीतम को परेशानी हो सकती है और इससे आप दोनों के रिश्तों में उतार चढ़ाव आने की पूरी आशंका है। ग्रहों की स्थिति आपको अपने विचारों और विश्वासों और निर्णय लेने को लेकर भी कुछ कठोर बना सकती है, जिससे आप अपने साथी पर उचित ध्यान देने में असफल रहेंगे। इसलिए अपनी इस प्रवृत्ति में सुधार आप अवश्य लाएं और प्रीतम के साथ अच्छे व्यवहार करें, तभी आप अपने रिश्ते में आ रहे विवादों को दूर कर सकेंगे। वहीं अगर वैवाहिक जीवन यानी दाम्पत्य जीवन की बात करें मकर राशि की, तो वैवाहिक जीवन के, के लिए अनुकूल रहेगा दिसंबर का महीना, क्योंकि शुक्र के साथ आपके लगन भाव में उपस्थित होने से आप अपने साथी के साथ कहीं बाहर या किसी सुंदर जगह घूमने जाने का प्लान भी कर सकते हैं, जिससे आप दोनों के बीच प्रेम का ये बंधन और अधिक मजबूत हो सकेगा। हालांकि आपके सप्तम भाव का कर्क राशि द्वारा शासित, शासित होना आपके जीवन साथी को आपका ध्यान पाने के लिए थोड़ा मूड़ी और नाटकीय कार्य करने की ओर प्रेरित कर सकता है। इसलिए धैर्य से काम लेते हुए जितना संभव हो उनके साथ समय व्यतीत करें, यह आपके लिए उचित रहेगा। अब बात करें पारिवारिक जीवन यानी फैमिली लाइफ के बारे में, तो दिसंबर के महीने में विभिन्न ग्रहों का प्रभाव मकर राशि के पारिवारिक वातावरण को खुशियां और आनंद से भर देगा। शुरुआत में आपके दूसरे भाव में लाभकारी ग्रह गुरु बृहस्पति और आपके चतुर्थ भाव के स्वामी मंगल एकादश भाव में होंगे, जिससे आपके पारिवारिक जीवन के लिए शुभ परिणाम मिलेंगे। इन ग्रहों की स्थिति ये भी संकेत देती है कि इस समय बेहतर जीवन शैली और पारिवारिक सुख सुविधाओं पर प्रत्येक परिवार के सदस्य के लिए आनंद और संतुष्टि लेकर आएगी। इस दौरान मंगल की स्थिति के चलते आप अपनी मां के साथ अपने संबंध मजबूत करते हुए आनंद प्राप्त कर सकेंगे। इससे आपको लाभ में मुनाफा मिलेगा। किसी पुरानी पैतृक संपत्ति की खरीद या बिक्री से भी आप इस महीने धन लाभ करने में सक्षम हो पाएंगे। आपको अपने बड़े भाई बहनों से स्नेह प्रेम समर्थन मिलने की पूरी संभावना है। साथ ही आपके भाई बहनों को अपने कार्य क्षेत्र से संबंधित किसी विदेश यात्रा पर जाने का भी अवसर जरूर मिलेगा। इसके साथ ही पिता के भाव दशम भाव में दूसरे भाव में मौजूद मंगलदेव संकेत भी देते हैं कि आपके पिता की संपत्ति में वृद्धि होगी। साथ ही आपके उनके साथ उनके संबंध बेहतर होने में भी मदद मिलेगी। हालांकि इस दौरान उनको कुछ स्वास्थ्य हानि हो सकती है, स्वास्थ्य संबंधित परेशानी हो सकती है। ऐसे में पिता की सेहत का विशेष रूप से ध्यान रखें।
अब अगर देखें दिसंबर का महीना क्या कहता है मकर राशि की संतान सुख की स्थिति, तो दंपति जातक भी अपनी संतान के साथ अच्छा समय व्यतीत करते नजर आएंगे। संतान सुख उनके लिए अच्छा रहेगा, इसलिए आप उनके साथ किसी छोटी यात्रा या पिकनिक पर जाने की योजना जरूर बनाएं, जिससे आपको उनके साथ संबंध मजबूत करने में मदद मिलेगी। इससे आप उनके साथ पुनः सुंदर जीवन व्यतीत करते जरूर नजर आएंगे। साथ ही आपको खुद के साथ भी कुछ संबंध स्थापित करने में मदद मिलेगी। वहीं अगर बात करें उन चमत्कारी उपायों के बारे में तो आपको क्या करना है, सबसे पहला उपाय आप चाहें तो लिख लीजिए, शनि की होरा के दौरान प्रतिदिन शनि ग्रह के मंत्रों का जाप आप जरूर करें। दूसरा जो उपाय है वो भगवान विष्णु के कूर्म यानी कच्छप अवतार की से जुड़ी कथाओं को पढ़ें या सुनें। प्रतिदिन सुबह प्राणायाम का अभ्यास जरूर करें। ये कुछ उपाय थे जिन्हें करने से आप अपने जीवन में आ रही समस्याओं को दूर कर सकते हैं और अपने दिसंबर के महीने को और ज़्यादा मजबूत बना सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। जय माता दी मित्रों।